क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने trustworthy channel study for civil services पे आज आपका बहुत बहुत स्वागत है। कुछ दिन पहले 12 तारीख को मैंने अभी आप लोगों से पूछा था कुछ क्वेश्चंस, ठीक, जो यहाँ पे मेंशन्ड है कि आप लोग ये बताइए। paid group में मैंने बोला था कि आप लोग दीजिए, और जो लोग यूट्यूब पे देख रहे हैं वो लोग भी कमेंट करके अपना दे सकते हैं कि इन क्वेश्चन के आंसर कितने घंटे दिन कब पढ़ते हैं, दिन या रात में कितने घंटे पढ़ सकते हैं, आप प्रैक्टिकली बताइए, रियल बताइए, कौन का कौन सा सब्जेक्ट सही लगता है, डिफिकल्ट लगता है, ईजी लगता है, आपने Prelims पहले दिया है कि नहीं दिया, हिंदी इंग्लिश कौन सा मीडियम है आपका, और UPSC आपके लिए इंपॉर्टेंट क्यों है। ये पूरे क्वेश्चंस थे। paid group ने बहुत लोगों ने दिए अपने जवाब, और जो चाहते हैं कि पर्सनल उनका एक टाइम टेबल बना दिया जाए, उसी सीरीज में मैंने जो लोग paid group में हैं वो तो हैं ही हैं, उनको मैंने पर्सनली आज आप सबका जो है दे भी दिया है। 16 तारीख तक मैंने बोला था कि आप लोग अपना डेटा दे दीजिएगा, 16 के बाद 17 को मैं आपको पर्सनल टाइम टेबल दे दूंगा। लेकिन जो लोग, आप लोग का बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला था यूट्यूब पे भी, कि जिन्होंने कमेंट करके बताया था कि भैया हमारे लिए UPSC क्यों इंपॉर्टेंट है, कितने घंटे पढ़ते हैं, कब पढ़ते हैं, ये सारी चीज़ें, तो उनके लिए मैंने प्रॉमिस किया था कि मैं आप लोग के लिए एक वीडियो बना दूंगा जिसमें आप लोग को एक फॉर्मेट बता दूंगा, तो आप लोग खुद भी अपना जो है आगे से टाइम टेबल बना के UPSC के लिए तैयारी कर सकते हैं 2021 के लिए। तो चलिए चलते हैं उसी पर। ये देखिए UPSC में जो हमारा paid group है उसके कई सारे मेंबर्स ने देखिए यहाँ पे जवाब दिए हैं। ये देखिए, ठीक, सब कुछ उन्होंने लिख के, किसी ने लिख के, किसी ने फ़ोटो खींच के, किसी ने किसी तरीके से, ठीक है ना, सबको मैंने बताया भी है। ये देखिए सबका जो है यहाँ पे कितने लोग का आंसर आया है, कितने कैसे कैसे। ये देखिए इसको अगर आप डाउनलोड करोगे, ठीक, कितने घंटे कब पढ़ सकते हैं, ये सारी चीज़ें इसमें बताई गई। देखिए ऐसे करके आप करो इसे, देख रहे हो आप। तो paid group में ये वो फ़ायदा होता है कि आप आराम से इसको देख सकते हैं, ठीक। तो इसी तरीके से काफ़ी सारे आए। ये देखिए कई लोग ने लिख के भी दिए हैं कि किस समय पे, देखिए, ठीक है, किस समय पे कौन सा ऑप्शनल है, क्या चीज़ें हैं। तो इसमें पर्सनलाइज जो है टाइम टेबल दे दिया। अब इसमें आगे क्या करना है, ये सारी चीज़ें हैं। तो देखिए अब यहाँ पे मैंने जो हूँ ये ऐसे दिया है इनको, ठीक, ये वाला आपका वही वाला वीडियो है जिसमें मैंने क्वेश्चन पूछे थे, ठीक। इसका लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप लोग देख सकते हैं और कर भी सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं वाला फॉर्मेट दूंगा जिससे आप लोग खुद भी अपना पर्सनल टाइम टेबल बना सकते हैं आगे से। और जो लोग paid group में हैं जिनका मैंने टाइम टेबल दिया है उनका Sectional Test तक टेस्ट तक दिया है, बताऊंगा अभी। उसके बाद revise करके इसको जो है कैसे करना है वो भी बता दिया जाएगा। तो जैसे इनका मैंने यहाँ पे दिया है कि उन्होंने बताया कि 10 घंटे आप कर सकती हैं, पढ़ सकती हैं, उन्होंने खुद बताया अपना लॉजिकली। तो उनको current affair पे कितना टाइम देना है, CSAT पे कितना टाइम देना है, Sectional Test पे कितना टाइम देना है जो अगला है। ये Sectional Test तक की स्ट्रेटजी है, इसके बाद का मैं फिर बताऊंगा जब फुल लेंथ टेस्ट हमारे चालू हो जाएंगे, ठीक। अलग अलग ग्रुप में अलग अलग टाइम पे चालू हो रहे हैं फुल लेंथ टेस्ट, ठीक है। और डिफ़िकल्टी क्या है सब्जेक्ट वाइज, कौन सब्जेक्ट आपको डिफिकल्ट लगते हैं, उनको कब कितने घंटे पढ़ना है, और रिवीजन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसी तरीके से देखिए सबका मैंने बनाया है, ठीक है। ये देखिए ए टू जेड, जितने लोग ने अभी तक पूछा था वो लोग जो है उन लोग को मैंने दे दिया है। और जो लोग अभी भी जिनको मतलब जो लोग किसी कारणवश मिस कर गए हैं वो लोग वाला वीडियो देख लेना, एकदम इसमें बता दूंगा। इसमें जो फॉर्मेट है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा ताकि आप लोग खुद बना लेना। फिर भी paid group में जो है अगर वो पूछेंगे तो मैं उनको उनका जो है बना के दे दूंगा, ठीक। वैसे ऐसे कोई बहुत ज़्यादा रॉकेट science नहीं, बस ये एक तरीका है जो अब अभी तक अगर आपको नहीं आती तो अब आ जाएगी। देखिए ये सारा मैंने ये बना के आज दिया है इन लोगों को, अलग अलग paid group में, चार paid group में जो चल रहे हैं सब में, ठीक। तो ये सारी चीज़ें, ठीक है। अब देखिए जनरल पॉइंट जो है ये मैं आपको समझा देता हूँ जल्दी से, ताकि जो है आप लोग खुद भी इसको कर सकें, ठीक है। देखो अब यहाँ पे क्या है, कॉमन पॉइंट्स, इसको देखना अच्छे से। Common personal time table format एक मैंने तैयार कर दिया। ये फॉर्मेट इसी तरीके से मान लीजिए कि आपके पास फॉर्मूला तैयार है, बस आपको वैल्यूज़ पुट करनी है अपने अनुसार और बस उसको जो है आगे इम्प्लीमेंट करते रहना है, ठीक। तो सबसे पहली चीज़ है कि आपको देखना चाहिए भैया कितने घंटे आप डिवोट कर सकते हो। जोड़ लो अपना, दिन में पढ़ते हो चाहे रात में पढ़ते हो, लेकिन पढ़ते तो होगे ना कि भैया एक घंटे दो घंटे, सुबह दो घंटे दे रहे हो, दोपहर में दो घंटे दे रहे हो, तीन घंटे दे रहे हो, शाम को दो घंटे दे रहे हो, कुल मिला के कुछ भी है आठ घंटे। तो मैं मानता हूँ कि अब से आप UPSC की तैयारी कर रहे हो तो देना बहुत ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि आप नहीं पढ़ रहे हो, दूसरा सोलह घंटे पढ़ रहा तो कैसे होगा, समझ में आया? तो लेकिन सोलह घंटे में वो अगर पढ़ाई सिर्फ तीन घंटे की कर रहा है तो वो भी गलत है। अगर आप आठ घंटे मैं समझता हूँ डेडिकेटेडली पढ़ लीजिए रोज तो बहुत अच्छा है, ठीक। छः घंटे भी हो सकता है, लेकिन आठ घंटे बहुत ही ऑप्टिमम है। तो ये वाली चीज़ है। तो आपने यहाँ पर यहाँ पे फिगर रखा कि कितने घंटे आप पढ़ सकते हो, फिर उसके हिसाब से आप निकाल लो। ये चा-, पांच आपके जो है वो होने चाहिए, हेड्स होने चाहिए। current affair, CSAT रोज निकालो। कई लोग CSAT में ही फेल हो जा रहे हैं, जीएस में उनका कटा बहुत अच्छा आ रहा है, ठीक, लेकिन CSAT नहीं कर पा रहे हैं, छियासठ नंबर नहीं ला पा रहे हैं आप समझो दो सौ में से, क्योंकि UPSC वहाँ पे इंश्योर कर रहा है कि अगर क्वालिफाइंग भी हमने कर दिया लेकिन फिर भी ये जो कट ऑफ है ना यही निकलिए करने देंगे। तो इसलिए रोज आधा घंटा करीबन मेरे हिसाब से देना चाहिए। आपकी जो भी लेवल की तैयारी है, आपके जितने भी आप टाइम देते हो उस अनुसार आप यहाँ पे, जैसे current affair है, आपको क्या करना है, सुबह छः बजे मेरा जो वीडियो आता है उसको देखना है, पीडीएफ देख पढ़नी है और नोट मेकिंग करनी है, जो, जो भी वैल्यू एडिशन जो क्वेश्चन पूछता हूँ वो लिखना है। और उसके बाद कितने घंटे, मेरे हिसाब से एक घंटा बहुत पर्याप्त है। तीस चालीस मिनट का वीडियो होता है, तेज़ी से करके भी देख सकते हो वन पॉइंट टू एक्स पे। और उसके बाद क्या करना है, उसका आपको पीडीएफ एक बार पढ़ लो, ठीक। पीडीएफ नहीं भी तो कोई बात नहीं, वीडियो दोबारा देख लो, मैं कहता हूँ यार, ठीक है। उसके बाद नोट मेकिंग कर लो। ये एक घंटे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। CSAT रोज दो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखो, पी वाई क्यू क्या मतलब है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो है रोज आप दो, आधा घंटा, आधे घंटे में कोशिश करो दस क्वेश्चन करने की, बस, इससे ज़्यादा करने की जरूरत नहीं, लेकिन रोज़ करना जरूरी है। एक दिन में CSAT वैसे भी नहीं आ सकती, तो इसलिए रोज़ प्रैक्टिस करोगे अभी से तो बहुत अच्छा रहेगा। नेक्स्ट जो Sectional Test है, अब देखो जो लोग टेस्ट सीरीज में हमारे साथ नहीं भी जुड़े कोई बात नहीं, आप लोग क्या करो, जब नेक्स्ट टेस्ट Sectional Test का मुद्दा यही होता है हमारा कि एक SUBJECT आपका कंप्लीट करवाने की कोशिश की जाती है ताकि आप उसमें जो है अच्छे से कर लें। जब फुल लेंथ टेस्ट आता है तो उसमें तो मिक्स्ड होते हैं, ठीक। जब Sectional Test होता है तो उसमें क्या है, polity का अगर टेस्ट है तो polity और साथ ही साथ जो current affair में चल रहा है उसको मिक्स क्वेश्चन आते हैं। फुल लेंथ टेस्ट में क्या है, polity भी आएगी, economy भी आएगी, geography भी आएगा, environment भी आएगा, history भी आएगा, सब कुछ आएगा। तो polity आपने मान लो नहीं ज्वाइन कर रखा paid group, कोई बात नहीं, आप Sectional Test की जगह जो है आप जो कोई एक SUBJECT उठाओ उसको कर डालो, ठीक, उसको जो है पढ़ डालो और उसके क्वेश्चन कहीं से वो लगा लो, प्रीवियस क्वेश्चन लगा लो, जो भी कर लो, ठीक है। तो जब जिस जैसे paid group में क्या Sectional Test है तो आप अपना जो है मैंने उनको दे दिया है कि कितने घंटे अगर कर रखे थे डिवोट, तो उस हिसाब से आप इस वाले को ज़्यादा महत्व दो जब तक आप किसी एक SUBJECT को कर रहे हो। उसके बाद जो भी आपको SUBJECT डिफिकल्ट लगता है, मेरी बात समझना, जो भी SUBJECT डिफिकल्ट लगता है उसको भी रोज करना जरूरी है। जानते हो क्यों? क्योंकि इंसानी प्रवृत्ति है कंफर्ट जोन में रहने की। वो सोचेगा डिफिकल्ट है, डिफिकल्ट है, डिफिकल्ट है, उसको छोड़ता जाएगा, छोड़ता जाएगा और अंत में क्या होगा, जब एग्जाम पास आ जाएगा तो वो उसको करेगा ही नहीं, छोड़ ही देगा, वो छूट ही जाता है। तो जो चीज़ें जरूरी हैं भले ही वो डिफिकल्ट भी हो, तो उनको करना उससे ज़्यादा जरूरी है और पहले करना जरूरी है, ये बात समझना, ठीक। तो इसलिए पहले ही इसको कर लीजिए आप और साथ ही साथ उसको रोज करिए। मैं कहता हूँ आधे घंटे दो, एक घंटे तो दो जरूर। किस तरीके से करना अभी बताऊंगा। Revise एनीथिंग अदर देन, अब इसके बाद देखो ए SUBJECT तो हो गया, जो सिंगल SUBJECT या फिर Sectional SUBJECT आपका आप तैयार कर रहे हो वो हो गया। बी हो गया आपका जो डिफिकल्ट लगता है। इन दोनों के अलावा कोई तीसरा या फिर कोई भी चीज़ आपको रिवाइज करनी है, डेली आपको रिवीजन करना ही करना है। जैसे मैंने तीन इसके जो है वो बताए थे तरीके रिवाइज करने के। एक होता है डेली रिवीजन, एक होता है थ्री डेज रिवीजन, ठीक, ए, एक होता है डेली रिवीजन, जितना आपने सुबह से शाम तक पढ़ा रात के एक घंटे में वो रिवाइज कर डाला, ये होता है वन डे रिवीजन, ठीक, स्ट्रेटजी। दूसरी स्ट्रेटजी क्या है रिवीजन की, आप तीन दिन के बाद चौथे दिन जो है रिवाइज कर डालो जो भी तीन दिन में पढ़ा है। तीसरी जो है रिवीजन स्ट्रेटजी क्या होती है, छः दिन में जो भी पढ़ा उसको सातवें दिन कर लो, ये वीकली आप कह सकते हो उसे। तो इसको अगर मैं नाम दे दूं one day revision strategy, three day revision strategy और वीकली रिवीजन स्ट्रेटजी। तो इस तरीके से आप रिवाइज कर लो और उसके लिए भी रोज टाइम अलॉट करना जरूरी है, या फिर चौथे दिन या फिर सातवें दिन। समझ में आ गई बात। बी वाला SUBJECT कौन सा है, polity, economy, जो भी हो आपका, मैं कहता हूँ कोई दिक्कत नहीं। paid group में अगर आप हो तो उसको आप रोज पढ़ोगे, जब पढ़ोगे तभी डाउट आएगा, डाउट आएगा तो पूछोगे, और जब तक डाउट नहीं क्लियर होगा तब तक मैं उसको सॉल्व जब तक नहीं कर लूँगा तब तक मैं आपको जो है नहीं छोड़ूंगा, ठीक। उसको क्लियर किया ही जाएगा डाउट को, तो इसलिए आप पूछो, रोज करोगे तभी तो। अब डिफिकल्ट वाले को आप छोड़ते रहोगे तो फिर दिक्कत है, वो वहाँ पे आएगा और निगेटिव मार्किंग है तो आपका गलत नहीं होना चाहिए, ये, ये यहाँ पे पूरी कोशिश है। और गलतियाँ जितनी वो अभी कर लेनी है ताकि एग्जाम में गलती ना हो, ठीक। रिफॉर्मेशन ही फेज तो है अभी, सुधार करते चलेंगे। तो जो भी है उनको क्यों डिफिकल्टी लग रही है ये भी जानना जरूरी है। जैसे है polity है, अब polity में आपको लगा अरे सर वो है, अब कई बार तो ये होता है कि आपने उसको देखा ही नहीं, चखा ही नहीं, आप गए नहीं, तो आप उसको सब लगते यार नहीं नहीं बोरिंग लग रहा है या वो लग रहा है। पढ़ो तो, जैसे history का मैं आपको बताऊँ, मैं इंजीनियरिंग बैकग्राउंड का हूँ, history जब मैंने पहले पढ़ता था मुझे आती थी नींद, लेकिन अब जब history जब मैंने पढ़ी शुरुआत से और ये एंशियंट और UPSC में आकर के तैयारी के लिए, तो history बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग SUBJECT है। तो ये भी जरूरी है कि डिफिकल्टी हमें पहले लग रही थी, हम तो पढ़ ही नहीं रहे थे तो यार तो डिफिकल्टी लगेगी ना। उसके बाद भी कई चीज़ें हो सकती हैं कि फैक्ट्स नहीं याद हो रहा है, कुछ नहीं याद आ रहा है, उस सब का भी जुगाड़ बताया हुआ है मैंने एक ऑडियो मैसेज में कैसे रिमेंबर करनी चीज़ें। बस आपको क्या करना है कि जो चीज़ मैं बता रहा हूँ वो करते चलो, मैं उसका समाधान निकाल के आपको दूंगा। अभी हो सकता है अब आखिरी में आप पंद्रह दिन पहले कह दो सर ये नहीं हो रहा, तो फिर देखो मुझे बहुत गुस्सा आएगी, सीधी सी बात है। अभी इसलिए मैंने आप लोग को जगाने के लिए जो paid group में लोग हैं, जो उनको कई लोग तो बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं, बहुत ज़्यादा बिल्कुल अच्छे तरीके से पूरा कर रहे हैं, लेकिन फिर भी और जो लोग देख भी रहे हैं उन लोग को भी जगाना है यूट्यूब पे जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं कि भैया आप अभी से तैयारी चालू कर दो, बहुत कठिन है मामला, इतना आसान नहीं है। क्योंकि अब देखो कोई कोई लोग छः घंटे ही दे पा रहे हैं, कोई लोग बारह घंटे दे पा रहे हैं, तो ऐसा मतलब फ़र्क तो है ही है यार दोनों में, भले ही वो बारह घंटे वाला कम डेडिकेशन पढ़ लो, लेकिन फिर भी फ़र्क रहता है। तो आप नहीं पढ़ लो दूसरा पढ़ लो, ये बहुत ज़रूरी है। Medium आपका हिंदी इंग्लिश जो भी है, तो ये फॉर्मेट पूरा समझ लेना, ये वाला डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा फॉर्मेट, तो इससे आप अपना बना सकते हो। अब देखो ये आपको इंक्रीज़ भी करना, अगर आपके चार ही घंटे होना तो भैया कम से कम अभी से मैं कह रहा हूँ कि आठ घंटे, और जैसे जैसे एग्जाम पास आएगा नौ दस ग्यारह बारह आपको देने पड़ेगा, UPSC को प्रायोरिटी पर रखना पड़ेगा, ठीक। क्योंकि एक कहावत है मेरे हिसाब से कि जो अनुशासन को फॉलो करने का जो पेन है, ठीक, जो दर्द है अनुशासित होने में, वो दर्द बहुत ही कम है पछतावे से, ठीक। The pain in getting getting disciplined is very less than the pain of regret. तो इसको ध्यान रखो और करो। और देखो follow it till the last sectional test, जब भी हो रहा है, जो भी स्ट्रेटजी है Sectional Test तक, या फिर आप जो भी वन SUBJECT अपनी स्ट्रेटजी बना रहे हो वो, और मतलब ये सब आप लोग के लिए बहुत अच्छी बात है कि आप इसको फॉलो करो अच्छे से, और कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ पूछो। अब ये तो फॉर्मेट हो गया, अब जनरल पॉइंट्स क्या हैं, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये दस जनरल पॉइंट्स क्या हैं। पहली बात तो अब आप लोगों को क्या करना है, मैंने आपको टाइम टेबल दे दिया, अब आपको रोज़ देना है, आप अपना लिख लो, मैंने बना के तो दे दिया ना, लिख लो और उसमें बताओ कि भैया कितना आपने टारगेट अचीव उस टाइम टेबल में कर पाए हो कि नहीं। ऐसा तो नहीं, मैंने पहले भी पहले ही बोला था कि डेडिकेटेडली रियल जितना टाइम आप दे सकते हो उतने बताना प्रैक्टिकल। लेकिन मान लो आपने बोला कि आठ घंटे, ठीक, हो सकता है आप दस घंटे दे पा रहे हो, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि कमी हो, हो सकता है आप चार ही घंटे दे पा रहे हो। अगर जैसे मैंने कहा कि current affair कितना टाइम देना है, आपका CSAT को कितना टाइम देना है, कुछ चीज़ें देखो, एक चीज़ समझ लो वास्तविकता, कुछ चीज़ें इसमें मिस होंगी ही होंगी। एग्जाम से एक दिन पहले आपको ये हमेशा लगेगा कि यार एक महीना और मिल जाता, और एक महीना अगर एक्सटेंड भी कर दिया जाए पेपर, तो अब भी आपको एक महीने बाद ये लगेगा कि यार एक महीना और मिल जाए, तो समय तो हमेशा कम रहेगा ही रहेगा, लेकिन हमें तैयारी करनी है, ठीक। और रोज़ जितने जल्द, और देखो तिनके तिनके से जो है घड़ा पड़ता है, आप रोज़ अगर टारगेट अपने अचीव करते चले गए, आठ घंटे ही माना है तो आठ घंटे आपने अगर करते चले गए, तो ये बहुत आसान हो जाएगी जर्नी। इंजॉय करना जर्नी को। हम लोग क्या है, फल की चिंता करने के चक्कर में बहुत ही ज़्यादा बिल्कुल उसी में सराबोर होकर डूबते रहते हैं, लेकिन जब उसको मज़ा लेना चाहिए उसी पानी में जो है स्विमिंग करके बढ़िया मज़ा लेना चाहिए, वो नहीं लेते हैं। तो रोज़ कार्य करते चलो, बिल्कुल आसान हो जाएगा जर्नी। लेकिन क्या है कि सिर्फ आखिरी के लिए छोड़ना ठीक नहीं है। तो आपको डेली प्लान अब हम मुझे बताना होगा जो paid group में है कि भैया कितना फॉलो हो रहा है, ठीक है, कितना अचीवमेंट टारगेट हो रहे हैं। ऐसा तो नहीं है कि आगे टारगेट मिस हो जा रहे हैं, मिस होंगे भी तो घबराना नहीं है, उसको फॉलो करना है, ठीक। एक दिन नहीं हुआ किसी कारणवश हो सकता है यार, ज़िंदगी अनिश्चितताओं से भरी हुई है, लेकिन हम अगर डेडिकेटेड हो जाएं तो देखो अपना जो नदी होती है वो अपना रास्ता खुद बना ही लेती है, ठीक। आपको अब देखो स्ट्रेटजी, अब ये स्ट्रेटजी है जनरल पॉइंट्स। पहले तो आपको बना बताना है डेली प्लान कि आपने कितना कितना पढ़ा, क्या है टारगेट अचीव किया। दूसरा क्या है कि आपने अगले हफ अगले घंटे का आपको स्ट्रेटजी बनानी है। एक ये कई सारी स्ट्रेटजी है समझना। पाँच मिनट की स्ट्रेटजी, ठीक, मतलब आपका history ऐसे आपको लगता है Difficult Subject है आपके लिए, अब इसको तो आप बैठना ही नहीं चाहते हो, आपको लगेगा यार मुझे दो घंटे बैठना है, आपका मन ही नहीं करेगा। आप इसलिए एक स्ट्रेटजी है मेरी कि पाँच मिनट स्ट्रेटजी को आप अपनाओ, उसमें आप ये सोचो कि यार मुझे पाँच मिनट के लिए खाली इस, इसको बैठना है, इसको पढ़ना है, ठीक। तो क्या है कि आपकी गाड़ी कम से कम मोशन में आ जाएगी जो रुकी हुई है history से संबंधित। तो आप बैठोगे पाँच मिनट तो करोगे ही करोगे, ये बात होती है। जैसे कई लोग जैसे कहते हैं ना यार एक बार जिम चले गया तो फिर जिम हो ही जाती है, ठीक, स्कूल चले गए तो पढ़ाई हो ही जाती है, लाइब्रेरी चले गए तो पढ़ाई हो जाती है, वो वाली बात है। इसके बाद क्या है, दूसरा है पच्चीस मिनट। कभी भी वैसे देखा गया है साइंटिफिकली कि 25 मिनट से ज़्यादा जो है एकाग्रता हमारे फोकस जो है हमारे माइंड में नहीं रहती है। 25 मिनट तक बिल्कुल ऑप्टिमम, बहुत बढ़िया प्रभावशाली जो है फोकस रहता है। तो हम लोग 25 मिनट की भी स्ट्रेटजी अपना सकते हैं। एक घंटे की बनाओ, ठीक, प्लान बनाओ एक घंटे का, उसको दो भागों में बांटो, 25 मिनट पाँच मिनट का रेस्ट, फिर 25 मिनट पाँच मिनट का रेस्ट, ठीक। तो 50 मिनट टोटल आपने पढ़ा और उसके बाद जो है दस मिनट का रेस्ट लिया, लेकिन आपने जब पढ़ा पच्चीस मिनट वो डेढ़ घंटे के बराबर था, ये बात समझने वाली है, ठीक। घड़ी रखो सामने। तीसरी स्ट्रेटजी क्या है, कोई भी अपनाओ, बस अपना लो मेरे भाई, अब मौका नहीं गंवाना है। मैं बता रहा हूँ पछताने से बड़ा दिक्कत होती है, अनुशासित हो जाओ ज़्यादा अच्छा है। तीसरी स्ट्रेटजी क्या है, पचपन मिनट की स्ट्रेटजी। आप पढ़े एक साथ बैठे, आपने जो है पचपन मिनट लगातार पढ़ा, फिर पाँच मिनट का गैप ले लिया, लेकिन एक घंटे का ही जो है आप प्लान बनाओ, ठीक। और एक घंटे में कुछ और मत सोचना कि अगले घंटे में क्या हुआ होना है, अगले पिछले घंटे में क्या हुआ था, ये सब कुछ नहीं सोचना है। मल्टीटास्किंग मत करो, मल्टीटास्किंग के लिए हमारा जो है दिमाग नहीं बना है, मैं आपको बता रहा हूँ सच, ठीक। अब यह है कि बेसिक्स पे बिल्कुल वो रहो, जो भी कॉन्सेप्ट्स हैं, बेसिक्स हैं, उनको बहुत ही ढंग से ध्यान से पढ़ो, इंटरलिंक करके, जैसे मैं आप लोगों को बताता हूँ, ठीक। जब भी कोई जैसे economy में कई लोगों को टर्मिनोलॉजी में दिक्कत होती है कि क्या चीज़ बोल रहा है क्या नहीं बोल रहा है, ये सारी चीज़ें हैं, उसको पढ़ो, समझो, प्रैक्टिकली जोड़ो, ठीक। और बार बार ये एक्सरसाइज करो यार, एक बार में नहीं होती ये चीज़, समझ रहे हो। इतनी बार आप लोग लिख पैराग्राफ आज भी लिख लेते हो क्या? ऐसे ऐसे लिखना आपका, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि कुछ लोग होते हैं टैलेंटेड, वो लिख लेते हैं, बता दें क्या ऐसे आप लोग लिखने लगते हो क्या एकदम आज अभी आपको बोल दिया जाए तो उसके लिए प्रैक्टिस करनी पड़ती है, हर चीज़ में प्रैक्टिस चाहिए, रिवीजन चाहिए, ठीक। एक आवर का रिवीजन, ये एक मेरी यहाँ मतलब paid group में हमारा चलता है, वन आवर रिवीजन मेरी पावर। अब इसमें यही है कि एक घंटे में आपको ये वाला प्लान तो आपने बना लिया है तो आप अपना कर रहे हो, लेकिन वन आवर रिवीजन मेरी पावर में क्या है कि आप डिस्कशन ग्रुप में बताते हो कि भैया एक घंटे के लिए अब मैं history पढ़ने जा रहा हूँ। तो इससे क्या होता है, एक पीयर प्रेशर आपके ऊपर बनता है, और ये वही उसी टाइप का प्रेशर होता है जैसा आपको एग्जाम में मिलता है। तो ये चीज़ अभी से करो ताकि आपको एग्जाम हॉल में ऐसा लगे कि आउट ऑफ द वर्ल्ड कोई नई चीज़ आप कर रहे हो। तो आपने अगर ग्रुप में बोला कि मैं अब एक घंटे के लिए history वाला करना चाह रहा हूँ, अगर कोई चाहे तो क्वेश्चन मुझसे पूछ लेना, ठीक। तो इस तरीके से खुद से अपने आप को चैलेंज करो यार, तभी तो आगे बढ़ोगे। आप लोग लगे यार कोई पूछ सकता है, तो आपका डेडिकेशन फोकस देखना बिल्कुल आसमान छुएगा। ये बात ध्यान रख लो, ये ट्राइड एंड टेस्टेड ये सारी स्ट्रेटजीज हैं, बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। अच्छा, मैंने कई लोग से क्वेश्चन पूछा था कि UPSC आपके लिए क्या है, कई लोग, एक दो लोग तो बता ही नहीं पाए, ठीक, उनको पता ही नहीं चला कि भैया UPSC के लिए क्यों आए हैं, क्या है, या मम्मी पापा ने कह दिया, जो भी है, वो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन एक चीज़ समझ लेना, UPSC is not the end of the life. You अगर आपने ये सोच लिया कि UPSC है तो है, नहीं तो कुछ नहीं है, तो आपके ऊपर इतना ज़्यादा प्रेशर बन जाएगा कि आप परफॉर्म ही नहीं कर पाओगे। Limited pressure is important, but unlimited pressure, unlimited, unlimited pressure कैसे बनता है, हमारे जो है मस्तिष्क ही बनाता है उसे। तो अनलिमिटेड प्रेशर जो है कि भैया ये है तो है, नहीं तो कुछ नहीं है, उस चक्कर में आप परफॉर्म कर ही नहीं पाओगे। मैं आपको बता रहा हूँ, ये मत सोच के जाओ। आपको क्या करना है, आपको प्रोसेस को एंजॉय करना है, ठीक। डेली, तभी मैं कह रहा हूँ डेली प्लान बनाओ, एक घंटे प्लान बनाओ, एक एक छोटी छोटी चीज़ें करते चले जाओ। चल कल आपका दिमाग जो है अभी क्या है, फल पे है, तो उससे क्या होगा, आपको टेंशन होती रहेगी, यार कैसे पहुंचूंगा, कैसे पहुंचूंगा, कैसे। छोटे छोटे स्टेप्स को करते चले जाओ मेरे भाई, बड़े बड़े इंप्रूवमेंट होते जाएंगे, बड़ी बड़ी सक्सेस आपके आपके हाथों में होंगी। समझ में आई बात? तो इस प्रोसेस को फॉलो करो, जो जर्नी है, जो रोड है, उसको फॉलो करो। जहाँ गंतव्य डेस्टिनेशन है उसके बारे में ही सोचते रहोगे तो यार एक्सीडेंट हो जाएगा, समझा करो मेरी बात, ठीक है। तो ये एंजॉय करो प्रोसेस को, ठीक। एंड और UPSC को ये मत सोचो कि UPSC हुआ तो हुआ, नहीं तो मैं मतलब कुछ नहीं हुआ, ये नहीं होता है कुछ भी। इससे बहुत ज़्यादा प्रेशर बन जाता है अननेसेसरी, जो कि इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक। आपका देखिए ये है कि give you idea about how much competition is. अच्छा, ये जो Time Table मैंने बना के दिया है सबका एक साथ दिया है, क्यों? ताकि आपको ये भी पता चले यार दूसरा बारह घंटे पढ़ रहा है, आप चार घंटे पढ़ रहे हो। मैं कहता हूँ कुछ भी हो, एक साइकोलॉजिकल प्रेशर आपको बनेगा, लिमिटेड प्रेशर बनेगा, उससे परेशान होने की जरूरत नहीं है। फिर भी बोल रहा हूँ, हो सकता है बारह घंटे वाला वो चार घंटे का ही काम कर रहा हो, क्योंकि मैं कहता हूँ आपसे कि एक घंटे ऐसे पढ़ो कि भैया तीन घंटे के बराबर हो, ठीक। तो इसको आपको जो है कम से कम एक पीयर प्रेशर, एक हेल्दी कंपटीशन वाली भावना आपके अंदर जागेगी और आप सब लोग जो है आपस में ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा करने को। और फिर यार in the end of the day You have to realise कि ये एग्ज़ाम भी तो एक कंपटीशन ही है मेरे भाई, क्यों भूल जाते हो? वहाँ पे भी तो कट ऑफ क्लियर करके ही तो आप निकलोगे दूसरों से आगे, तो यहाँ से क्यों नहीं चालू करें यार? और यहाँ तो आप लोग ग्रुप में हो तो ग्रुप वाले तो यार अच्छी बात है, सब लोग किया भला होगा। इसमें ऐसा नहीं कई लोग तो सोचते हैं अरे मैं कुछ नहीं बताऊंगा नहीं तो दूसरा लोग सीख जाएगा, ऐसा नहीं होता है यार। तुम अपने नोट्स बना रहे हो, दूसरा, दूसरा जब तक अपने नोट्स नहीं बनाएगा वो नहीं कुछ कर सकता है। कई लोग टॉपर्स के नोट्स उठा के फॉलो करने लगते हैं, उठा के जो है यार वो उसके अपने अपने उसके लिए बनी हुई है, समझा करो मेरी बात, वो नहीं हो पाए। तो आप लोग आप लोग खूब डिस्कस करो, एक हेल्दी environment बनाओ, खूब क्वेश्चन पूछो, ये डिस्कशन ग्रुप का फुल फायदा उठाओ आप लोग paid group में, ठीक है। इसके बाद यह है कि पूरे डेडिकेशन, अब ये मिल गया है सारा प्लान व्लान सब कुछ है, पर्सनल टाइम टेबल, लेकिन अगर डेडिकेशन फोकस और इस तरीके से फोकस हो कि आप किसी को पढ़ाने वाले हो इस तरीके नहीं होगा तो बड़ी दिक्कत है। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पे, ठीक, सातवें वाला, ठीक है। इसके वैसे सारे इंपॉर्टेंट, लेकिन कुछ जो है ज़्यादा डेडिकेशन फोकस सिर्फ। अब देखो ये होता है कि हाँ बना लिया बस खत्म हो गई, एक्साइटमेंट खत्म, नहीं, अब तो चालू हुआ है गेम, अब तो इसको फॉलो करना है, ठीक। अब देखो दूसरी आठवां पॉइंट क्या है, do not over think और मल्टीटास्किंग। ज़्यादा सोचो नहीं यार, history जब history पढ़ रहे हैं तो polity मेरी छूटी जा रही है, उस चक्कर में क्या history भी नहीं पढ़ पा रहे हैं यार, ये क्या तरीका है? जो करना चाह रहे हो वह नहीं हो रहा हो, जो, जो आगे है वो तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि अभी तो वही वाले वाली बात है ना, जब history आप अगर पढ़ रहे हो अभी, if you are reading history right now, how can you do the polity right now, ठीक। आप मल्टीटास्किंग नहीं कर सकते, जो इंसानी दिमाग मल्टीटास्किंग के लिए नहीं बना है, इंटरलिंकिंग के लिए बना है। कैसे? अगर आप कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट पढ़ रहे हैं polity में तो वो एक हिस्टोरिकल चीज़ है, ये हो सकती है इंटरलिंकिंग। लेकिन आप ये सोचें कि मैं history में पढ़ूं यहाँ पे जो है चार्टर एक्ट या फिर जो है कैसे ब्रिटिशर्स ने इनको अटैक किया, और वहाँ पे आप जो है ट्रिब्यूनल वाले आर्टिकल भी याद कर लो, हो जाएगा क्या? नहीं हो सकता। इंटरलिंकिंग कर सकते हो, मल्टीटास्किंग नहीं कर सकते हो, बात को समझो। There is a very thin line but you have to understand what that line is, ठीक। इसके बाद जो है revise करिए, टेस्ट का जो फीडबैक है आपका। अच्छा ये स्ट्रेटजी है हमारी, रफ्तार नाम से है, वैसे तो आर टी एफ आर है। R T F R process अगर आप लोग फॉलो करोगे, रफ्तार प्रोसेस फॉलो करोगे तो आप बड़ी रफ्तार से अपना इंप्रूवमेंट करोगे। क्या है, पहले तो आप पढ़ो, ठीक, उसके बाद उसको revise करो, मैं तो कहता हूँ, ठीक है ना। एक बार पढ़ने से कुछ नहीं होता, एक बार और पढ़ना चाहिए, कम से कम दो बार तो होना चाहिए रीडिंग, ठीक। रीडिंग मैं बोलता हूँ, ये नहीं कि आपने सोचा कि एक बार पढ़ने के बाद दोबारा पढ़ा तो वो दुनिया, दुनिया मेरी ज़िंदगी भर के लिए मुझे याद हो गया, नहीं होगा, याद रखो ये साइंटिफिकली प्रूवन है। अगर आपको अकेले छोड़ दिया जाए किसी आइलैंड में, कोई भी आपको आपके नाम से पुकारने वाला ना हो और अपना नाम आप खुद किसी पेपर पे रोज़ ना लिखें, तो तीस दिन के बाद you will forget your own name. ठीक, समझ में आया? इससे कम से कम ये तो समझ में आ रहा होगा ना कि रिवीजन कितनी बड़ी चीज़ है। तो ये साइंटिफिकली प्रूवन है, आप एक बार पढ़िए फिर पढ़िए, याद करने की कोशिश मत करो, याद नहीं होगा, मैं बता रहा हूँ। फिर उसके बाद टेस्ट लगाइए, एमसीक्यू लगाइए, कुछ भी करिए। फिर उसके बाद वहाँ से आप ये देखिए कि गलती हुई क्या है, फीडबैक लीजिए, फिर revise करिए।
ठीक है, फीडबैक से फिर रिवाइज करिए। अब जब यहाँ से गलती हुई, फीडबैक आपने लिया, फिर रिवाइज जब करोगे, फिर से पढ़ोगे, तो आपने वो चीज़ें जो पहले छोड़ दी थी और क्वेश्चंस में इंपॉर्टेंट हैं वो वाली आएंगी। तभी तो मैं कहता हूँ प्रीवियस क्वेश्चन सिलेबस बहुत अच्छे तरीके से याद करो, ठीक। तो उसके बाद वो फैक्ट आप उन पर ध्यान दोगे और अगली बार वो क्वेश्चन उस तरीके का आएगा, निपटा दोगे तुरंत। ये बात समझ में आ रही बात। जैसे मान लीजिए कि आप आपने कोई चीज़ यहाँ पे पढ़ी, अभी तक क्या था कि इकोनॉमिक सर्विसेज ऐसे ट्रेंड पूछता है कि बताइए जीडीपी घट रही है बढ़ रही है पिछले सालों में, यूपीएससी ने ऐसा क्वेश्चन पूछना चालू किया, तो आपने जो ग्राफ देखे आते हैं ना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बार ग्राफ ऐसे आते हैं ना यूँ ऐसे करके, तो आप, आप आपने आपने जब वो क्वेश्चन गलत किया तो आप ध्यान दोगे यार हाँ नहीं यार ये तो बढ़ रहा है पिछले पाँच सालों दस सालों में, और नहीं तो आप ध्यान ही नहीं देते। तो ये ज़रूरी है, वहाँ पर रुकना नहीं, स्कोर देख के ये नहीं रोने लगे, कान पकड़ के उठा बैठे करने लगे, वो नहीं करना है। आपको वहाँ से फीडबैक लेके फिर से रिवाइज करना है, रफ्तार प्रोसेस आर टी एफ आर, ठीक। और कोई भी डाउट हो प्लीज़ paid group में आप हैं पूछिए। जो रोज़ सुबह छः बजे current affair मेरा आता है उसमें आप लोग जो है वहाँ पे भी पूछ सकते हैं विदाउट एनी डिस्कशन। मुझ में मतलब मैं ये कहूँगा जितना ज़्यादा आप मुझसे जो इंटरेक्ट करोगे उतना ज़्यादा आप लोग के लिए फ़ायदेमंद होगा, ठीक। मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको क्यों प्रॉब्लम है यार पूछने में, क्यों ऐसे ये संकोच करते रहते हो यार, नहीं करना है, संकोच नहीं करना है, पढ़ कर लो, परेशान कर लो यार तुम मुझे, मैं कह रहा हूँ तुम करो तो यार सही, जिस दिन सिलेक्शन हो जाएगा मेरी डांट वाट कुछ नहीं आपको याद रहेगी, बस इतना याद रहेगा यार अच्छे समय पे अच्छे वो गाइडेंस मिल गया तो हो गया, नहीं तो यार दिक्कत हो जाती है, अच्छा उन्होंने डांट दिया। पाँच मिनट के लिए मैं कुछ बोल दूँ, आप पाँच मिनट के नाराज़ हैं, लेकिन वो आपके पचास साल के लिए अगर इंपॉर्टेंट है तो मैं वो बोलूँगा, ठीक। तो उसी तरीके से आप भी अगर कोई डाउट आ रहा है तो आप पूछो ना यार, पूछना है, ठीक। और मैं खुद कह रहा हूँ चिल्ला चिल्ला के पूछो, विदाउट एनी बेझिझक पूछो यार, ठीक। और देखो ये डायलॉग जो है नया नया मैंने रटा है, वहीं चेप दिया यहाँ पे, the pain of discipline is nothing in front of pain of regret. मतलब अगर आप पछताते पछताने वाला जो दर्द होता है ना भाई कि अब मौका ही खत्म हो गया, तो वो उससे अच्छा है कि अनुशासित हो जाओ, ठीक। ऑल द वेरी बेस्ट अपना तकिया कलाम है। और अगर आप लोगों को अच्छा लगता है इनकेस, वैसे तो कोई ज़रूरत नहीं है, अगर आपको लगता है तो आप लोग चाहो तो मतलब ये ऐसे फॉलो कर सकते हो, फॉर्मेट में दे दूंगा, टाइम टेबल में बना सकते हो। लेकिन अगर आप लोग वन स्टॉप डेस्टिनेशन चाहिए, टेस्ट सीरीज़, आपका study material, total study material और आपका ऐसे ही पर्सनल गाइडेंस चाहिए, तो आप लोग हमारे इन नंबर्स पर nine six nine six zero double six zero eight nine पर कॉल कर सकते हैं, eight five six four double eight zero five three zero, सिर्फ इन्हीं दो नंबर पर करना और कोई नहीं, ठीक। UPSC 2021 का कंप्लीट ग्रुप चल रहा है। तो इसी तरीके से हम लोग यहाँ पे यहाँ ख़त्म करते हैं। सुबह आपसे जो है छः बजे फिर से मुलाकात होगी current affair में। जय हिंद, जय Bharat, all the very best. लग जाओ यार।